आपकी जबर्जस्त तैयारी कराना शुरू कर दिया हूँ आप डिस्किप्शन में लिंक पर जाएं वहाँ पे क्लिक करके हमारे साथ जुड सकते हैं चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को आपीव में बताएंगे आप्यू मैट्रिक्स इसमें सबसे महत्बुर्द प्रशनों के बारे में आज हम बताएंगे उसके हल भी साथ में देने वाले हैं आज हम बताएंगे लगुतरी प्रशन तो चलिए लगुतरी को हम सॉल्व कर लेते हैं ये विडियो बना जा रहा है class 12 NCRT pattern से तो all board के लिए बना जा रहा है total NCRT से लिया गया है वो कौन से महत्पूल प्रश्ण है उसके बारे में बताएंगे साथ में उसका हल भी देंगे और आप एक चीज़ नोट कीजेगा कि किस प्रकार से आपको word exam में लिखना है तो चलिए बारी बारे से हम बताना शुरू करते हैं पहला नमबर मैंने यहाँ पर question ले लिया है जो कितनी बार पूछा गया है यह भी हम आपको बता देते हैं question है यदि x-5-1 और दूसरे bracket में आपको यहाँ पर दिख रहा है x41 is equal to 0 तो x का मान हमें यहाँ पर ग्याद करना है इस total data से हमें calculate करके x का मान हमें ग्याद करना है और यह जो question पूछा गया है यह पूछा गया है 2018 में 17 में 16 में तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इस type से तो question पूछने वाले हैं और यह जो question है यह मात्र दो अंक्र का पूछा गया है तो दो माक्स के question के लिए आप इसको ध्यान से समझेगा मैं इसको हल करके भी बढ़ाऊंगा कि कैसे इसको हल किया जाएगा वह भी बोर्ड एक्जाम के लिए सबसे पहले आपको हल लिखना है हल लिखने के बाद आपको करना के इन दोनों का अपस में गुडा करना है तो गुडा कैसे होगा समझेए इसको गुडा करने के लिए करना है करना के है सबसे पहले पहले का पहले में गुडा करेंगे तो यहाँ पर हमें मिल जागा x अब इसी तरह minus 5 का गुड़ा करेंगे 0 में तो यह बजागा 0 फिर minus 1 का 2 में करेंगे तो यह मिल जागा minus 2 तो यह हो गया पहले के लिए तो यहाँ पर क्या मिल चुका यह? पहले के लिए हमें मिल चुका है अब आते हैं second के लिए तो x का 0 में गुड़ा करेंगे तो यह हो जागा 0 तो यहाँ पर हम लिखेंगे minus 2 और फिर यहाँ पर लिखेंगे x into 0 is equal to 0 फिर minus 5 का 2 में गुड़ा करेंगे minus 10 अब इसमें minus 1 का गुड़ा 0 में करेंगे यह हो जागा 0 यह हो गया पहले के लिए यह दूसरे के लिए और तीसरे के लिए करना है तो x का 2 में गुड़ा करेंगे तो यह हो जागा 2x फिर minus 5 का गुड़ा करेंगे तो यह हो जागा minus 5 minus 1 का 3 में गुड़ा करेंगे minus 3 यह हो गया गुड़ा ठीक है यह तो हो गया गुड़ा पहले के लिए इसमें कर दिया यहां पर आ चुगा दूसरे के लिए इसमें कर दिया यहां पर आ गया तीसरे का तीसरे कर दिया यह गया अब बचा किया x41 अब यह बराबर है 0 के ठीक है अब इसके बाद करना कि इन दोन X-8 मिलेगा तो यह हमें इस तरह से तीन अलग अलग रो मिल चुका है और यहां पर बचा है X, 4, 1 और यह बरावर 0 के है फिर आपको क्या करना है पहले का पहले हम गुड़ा करेंगे X-2 और यहां पर है X ठीक है फिर दूसरे में गुड़ा करेंगे तो क्या मिलेगा minus 10 का form करेंगे तो यह मिल जागा minus 40 फिर इसमें गुड़ा करेंगे तो plus 2X minus 8 यह is equal to 0 के बरावर है अब इसको हमें solve करना है तो यह बज़ेगा X square minus 2X minus 40 और यह 8 मिलेकर 48 और यह plus 2X is equal to 0 फिर x square ये 2x से 2x cancel minus 48 is equal to 0 तो x square बराबर 48 तो x बराबर क्या हो जाएगा x से बराबर ये root में चला जाएगा 48 अब इसको बाहर निकालना है अगर 48 को बाहर निकालते हैं ये हो जाएगा plus minus 4 root 3 ये हो जाएगा x की value जो हमें पूछ रहाता इतना ही करने पर आपको अगर 2 marks मिल रहे हैं तो कोई रोका नहीं है आप इसको ले सकते हैं चलिए अगला question देखिए second जो question दिका रहा है ये है यदि a बराबर दिया है data और b का भी data दिया गया है c का भी data हमें दिया गया है तो c देखिजिए कि a b plus c is equal to a b plus a c और ये जो question पुछा गया है ये है 2014 और 7 तो ये भी 2 marks के ही question है तो चलिए इसको कैसे solve करना है और कैसे लिखना है board exam में इसके लिए हम details में बताते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है यहाँ पे हल लिखना है black pen से हल लिखने के बाद अब आपको करना क्या है हमें left hand side को ले लेना है right hand side के बराबर लाना है तो लिखेंगे left hand side left hand side हमारा क्या है a b plus c ये हमारा है तो a को पहले हम छोड़ते हैं पहले b plus c ग्याद कर लेते हैं अगर ये ग्याद हो जाएगा तो उसमें a का गुड़ा कर देंगे हमारा वो ग्याद हो जाएगा तो इसको लिखेंगे b plus c बराबर b की value है 2,0,1,1 ये हो गया b plus c की value है minus 1,2,3,1 ये हो गया c की value अब हमें इन दोनों को जोड़ना है तो क्या करेंगे 2 का minus 1 में जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा 1 इसको जोड़ेंगे तो 2 ये हो जाएगा 4 और ये हो जाएगा 2 तो इस तरह से मैंने जोड़ लिया तो ये आगया b plus c की value अब हमें क्या आप करना है a b plus c मतलब इसमें a का गुड़ा करना है तो a की value जो है यहाँ पर ये दिख रहा है a की value ठीक है a की value ये हो गया इसमें b plus c को हमें add कर देना है 1, 2, 4, 2 ये हो गया b plus c की value 1, 2, 4, 2 ठीक है अब इसके बाद क्या करना है इन दोनों का गुड़ा करना है तो इन दोनों का गुड़ा देखिए कैसे होगा 1 का 1 में गुड़ा करेंगे बिल जाएका 1 फिर 0 का 4 में गुड़ा करेंगे यह हो जागा 0 तो इसको छोड़ देंगे अब आते हैं इसके second वाले में तो second देख लिजे दूसरे अगर पंक्ति में गुड़ा करें तो 1 into 2 is equal to 2 और इसका गुड़ा करेंगे तो 0 तो मिल जागा केवल 2 यह हो गया अब हम नीचे आते हैं तो 1 का गुड़ा करेंगे 1 कम 1 और इसका गुड़ा करेंगे तो 4 कम 4 तो 4 और 1 5 तो इस तरह से हो जाएगा 5 ठीक है हो गया चार आपको गुड़ा करने आता है इसलिए मैं यहाँ पर डारेट कर रहा हूं क्योंकि गुड़ा करने अगर नहीं आता है तो आप पहले उसको सीखिए क्योंकि यह बेसिक चीजे नहीं है यहाँ पर सी लेबल पर हम आपको बढ़ा रहा है यह बी प्लस सी यह निकल गया हमें लेफ्ट हैं साइट की वैल्यू तो लेफ्ट हैं साइट की वैल्यू तो यह हमें पता चल गया है यह गया B की value, तो इन दोनों को रख लिया, A, B, अब plus A की value फिर से रख लेते हैं, और C की value रख लेते हैं, minus 1, 2, 3, 1, यह गया C की value, तो आप देख सकते हैं, A, B, plus A, C, ठीक है, इन दोनों का इधर गुड़ा करेंगे, प्लस लगा के इन दोनों का इधर गुड़ा करेंगे, तो 1 का 2 में गुड़ा करेंगे, 2, इसका गुड़ा करेंगे, 0 तो मिल जागा केवल 2, अब फिर इसका गुड़ा करेंगे, तो 0 का 0 में, है न, मतलब इस तरह से सब का गुड़ा करेंगे, तो क्या आएगा, यह देखिए, तो यहाँ पर हम जल्दी से इसको गुड़ा कर ल अगा 3 को 2 में चूड़ेंगे 5 और 3 और 1 4 तो इस तरह से आप ये देख सकते हैं ये वैल्यू है राइट हैं side की value चलिए left hand side की आया था ये देख लेते हैं left hand side one two five four one two five four दोनों बराबर आया हुआ है तो आप लिख सकते हैं left hand side बराबर right hand side इसके बाद आप यहाँ पे लिख लिजिए iti सिद्दम इतना करते हैं तो आपको पूरे marks दे दिया जाएगा अगला question देखिए अगला question है यदि a का data दिया गया है और b का भी दिया गया है तो a b तथा b a ग्याद कीजिए इस type से question हमें साथ दो अंक के इसलिए पूछे जाते हैं क्योंकि ये question आप व्यू का सबसे सरड question है और इसको नहीं करते हैं तो समझ लिजिए कि आप कुछ नहीं करते हैं ये जो गूडा करने के method दिया गया है ये आप बहुत आसानी से कर सकते हैं चलिए इस वीडियो में हम आपको समझा देते हैं कि गूडा भी कैसे किया जाता है ये question पूछा गया है 2017 और 2018 में वो भी दो marks के question तो चलिए कैसे लिखते हैं ये भी आपको बदा देते हैं पहले हल लिखना है पहले AB को गयाद करेंगे तो लिखेंगे AB बराबर पहले A की डाटा लिखेंगे ये हो गया 0-1, 0-2 इसी तरह B का भी डाटा हमें लिख लेना है ये हो गया अब AB का गुड़ा करेंगे तो हम कैसे गुड़ा करेंगे पहले का तीसरे में हम गुड़ा करेंगे तो क्या होगा 0 into 3 अब प्लस करेंगे minus 1 into 0 तो यहाँ पर लिखेंगे minus 1 into 0 यह होगा पहले के लिए फिर second के लिए 0 into 5 plus minus 1 into 0 देख सकते हैं 0 into 5 फिर 0 एंटु 5 और मार्णिस 1 इंटु 0 धिक है यह हो गया अब नीचे आते हैं नीचे है 0 इंटु 3 अब PLUS 2 इंटु 0 यह गुड़ा हो गया अब इधर करते हैं 0 into 5 अगुड़े 2 into 0 यह हो गया तो इस तरह से इन दोनों का गुड़ा मैंने इसमें कर दिया फिर इन दोनों का गुड़ा इधर कर दिया इन दोनों का गुड़ा फिर इन दोनों का गुड़ा यहां पर कर लिया इस तरह से यह हो गया गुड़ा अब इसको को करना है calculate तो चलिए कर लेते हैं देखिए कैसे होगा तीन का जीरो गुप में गुड़ा करेंगे यह 0 और यह 0 और यह 0 और यह 0 इदर भी 0 है यह 0 है तो यह भी 0 है यह आ गया AB की value 0 के बराबर अब हमें ग्याद करना है BA तो BA निकालते हैं पहले लखेंगे B की value यह हो गया B की value फिर A की value हमें दिया गया है यह लिख लिए मैंने A की value इन दोनों का भी गुड़ा करना है तो चलिए इन दोनों का shortcut में गुड़ा करते हैं इन दोनों का पहले पहले row का पह फिर क्या करेंगे इस row का इस column में second में भी हमें गुड़ा कर लेना है तो 3 into minus 1 plus 5 into 2 यह हो गया फिर इसका गुड़ा इधर करेंगे इन दोनों का भी गुड़ा इधर करेंगे तो यह हुझा का total 0 हो गया 0 minus 1 plus 0 into 2 यह हो गया अब चेक करते हैं कितना आया है तो यह 0 हो गया यह भी 0 तो यह दोनों मिलके 0 अब यह मिलके आजयागा minus 3 तो लिखेंगे क्या minus 3 और यह 5 दोनी के 10 तो 10 में से minus 3 को घटा देंगे आजयागा 7 फिर यहां पे यह 0 है तो यह सारा 0 दिया गया है तो यहीं अब फोर सबसे महत्पूर कोश्चन है और यह आज का अंतिम कोश्चन है यदि A बराबर डाटा दिया गया है और B बराबर भी दिया गया है तो पूछ रहा है यदि AB के power dash is equal to B dash A dash इन दोनों को सत्यापित करना है सिर्भी करके हमें बताना है कि क्या यह दोनों आपस में ब 2015, 14, 9, 8 इसमें यह question पूछा गया है हो सकता है इसका data change कर सकता है लेकिन पूछता हमेसा यह है कि AB के whole power dash is equal to B dash A dash इस तरह से कोई भी question अगर दे तो आपको कैसे करना है चलिए details में हम आपको बता देते हैं तो port exam में लिखना कैसे है सबसे पहले हल लिखना है हल लिखने के बाद आपको AB पहले निकालना है तो लिखेंगे AB is equal to A की value है 3, 7, 2, 5 यह हो गया A और B के लिए है 6, 8, 7, 9 यह हो गया B अब आपको करना क्या है इन दोनों का गुड़ा करना है अब इन दोनों का गुड़ा क निकाल करेंगे तो क्या हो जागा 6, 3, 18 अब प्लस सासाती के 49 तो यह हो गया 49 यह तो गईा पहले के लिए अब सेक्ण के लिए करेंगे तो कितना हो जागा आठ तियां के 24 अब प्लस सत्य के 63 यह हो गया पहले रो का पहले में हमने कर लिया दोनों मिठीक है अब नीचे आते हैं तो नीचे करेंगे तो यह बजागा 12 छे दूनी के 12 अब प्लस 7 पचे के 35 यह हो गया फिर 8 दूनी के 16 अब प्लस 9 पचे के 45 यह मैंने गुड़ा कर लिया फिर इसको जोड़ लेते हैं 18 और 49 इन दोनों कर जोड़ते हैं तो यह जागा 67 यह हो जागा 47 और यह हो जागा 61 तो मैंने यहाँ पर AB का मान तो निकाल लिया लेकिन हमें क्या करना है AB के whole power dash करना है अब आपको dash का अगर मतलब नहीं समझ माता तो देखिए यहाँ पर कैसे होता है AB का अगर dash निकालेंगे तो जो data दिया गया वो row का column में change कर देना है तो यहाँ पर आगर हम change करते हैं तो मिल जागा 66 और यह हो जागा 87 देखिए यह क्या है था रो में था उसको मैंने column में change कर दिया और इधर क्या हो जागा इधर हो जागा 47 और यह 61 यह इस तरह से मतलब पहला और चौथा यह तोनद चेंजर नहीं होगा इन दोनों को आपस में change कर दिके यह आपका आ जाएगा तो यह हो गया left hand side के लिए अब हम निकालेंगे right hand side के लिए तो right hand side के लिए सबसे पहले हमें a dash क्याद करना पड़ेगा तो a dash के लिए हम लिखेंगे a बराबर हमारा दिया है 3,7,2,5 यह a की value है तो a dash हमारा क्या हो जागा इन दोनों को change कर लिजिए 3,5 तो छोड़ देते हैं क्योंकि इन दोनों को change नहीं करना है अब यहां पर लिख लिए 2 यहां पर हो जागा 7 यह मैंने change कर दिया यह हो गया a dash का value इसी तरह से b dash को ग्याद करेंगे तो वो हो जाएगा b dash बराबर 6789 यह हो गया b dash की value अब हमें last में जो right hand side ग्याद करना थ अब वो था b dash a dash तो लिखेंगे b dash a dash b dash की value है 6789 और a dash की value मैंने निकाला है वो है 3275 यह हो गया अब गुड़ा करते हैं तो 6,3,18 और 7,7,9 अठारा और 9 को जोड़ लेते हैं तो यह आजागा आपका sunset यह हो गया इसी तरह से second में करेंगे 6 दूली के 12,5 सते के 35 उचको तो यह आजागा 46 यह इस तरह से 46 में 47 है यहाँ पर 47 है ठीक है तो यह हो गया 47 और इधर पर गुड़ा कर लेते हैं तो हमें मिल जागा 87 और यह 61 तो आप देख सकते हैं कि यह जो value आया है यह है right hand side की value और यहाँ पर मैंने जो निकाला था यह था left hand side की value तो दोनों की value right hand side is equal to right hand side यह लिख सकते हैं इती सिद्दम इतना करने पर आपको पूरे marks दे दिये जाएंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में जो की दिर्ग उत्री के लिए वीडियो बना जाएगा जैहिन जैभर